हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपकी आज की आज लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ना भूले। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सड़सठवीं बीपीएससी की प्रक्रिया है जो कि अब शुरू होने वाली है और एक सप्ताह में शुरू हो जाएगी। और ये 555 पदों पर है जो कि बहाली होगी, जो मैंने पूरा डाटा बताया था कि किसकी उम्र सीमा क्या रहेगी। और इसमें सभी जानते हैं कि आरडीओ के सबसे 133 पद हैं, 16 विभागों से जो कि और भी रिक्तियाँ आई है। सबसे अच्छी बात है एसडीएम के है जो कि 88 पद हैं और एक सप्ताह के अंदर है जो कि ये निकाल दिया जाएगा। तो ये आपको है जो कि इस सप्ताह है जो कि आपको उम्मीद है कि निकल जानी चाहिए। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। जेपीएससी की जो परीक्षा है वो उम्र सीमा वाली, वो भी है जो कि आपको राहत हो गई है। अब इसमें परीक्षा हो गई है तो इसमें अब कोई सुनवाई नहीं होगी। और उम्र सीमा पर जो था कि उम्र सीमा को ज़्यादा रखा जाए तो ये खारिज हो गया है। आप देख सकते हैं दो हज़ार इक्कीस जेपीएससी परीक्षा 2021 है जो कि अब रद्द नहीं होगी, अब आगे चलेगी। और ये बीपीएससी से है, आपको कल ही जो है सीडीपीओ की जो परीक्षा है वो स्थगित कर दी गई, जो 31 दिसंबर को थी। तो क्या ये जो बिहार जो अभी वैकेंसी भी नहीं आई है जिसकी सड़सठवीं की क्या परीक्षा होगी, तो उम्मीद इसकी भी है टलने, क्योंकि बारह दिसंबर को भले ही है लेकिन उसकी तैयारी है जो कि काफ़ी पहले, और सारे लोग हैं जो कि पंचायत चुनाव में व्यस्त रहेंगे, तो इसीलिए उसकी भी उम्मीद है जो कि अब बढ़ गई है कि आपको मुश्किल है कि आपको बारह दिसंबर को जो कि सड़सठवीं बीपीएससी प्री होने की संभावना काफ़ी कम है। ज़्यादा उम्मीद है आपको जनवरी में होने की, इस परीक्षा की उम्मीद ज़्यादा है। और बीच में जितनी भी बिहार में परीक्षाएँ वो सारी अब रद्द होगी। उसके बाद आते हैं बिहार से ही है, तो ये जो है आपको आईआईटी में ग्रेजुएट होते मल्टीनेशनल कंपनियां हैं जो कि ये सब नौकरी छोड़कर जो कि सरकारी नौकरी में आ रहे हैं। क्यों आ रहे ऐसा क्यों चर्चा हो रहा? क्योंकि बिहार लोक सेवा आयोग में जो चौंसठवीं बीपीएससी का में है, क्योंकि आरडीओ के पाँच सौ छियासठ थे, इसमें सबसे ज़्यादा जो है इंजीनियरिंग 200 जो है इंजीनियरिंग पृष्ठभूमि के हैं। तो राजस्व पदाधिकारी में जो है ज़्यादा लोग हैं जो कि बीटेक वाले जो है वो ज़्यादा हैं, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के ज़्यादा है। पंद्रह बीस लाख की नौकरी जो है सालाना जो है वो भी है जो कि छोड़ दिया, और सात लाख लगभग पगार रहेगा। बहुत सारे अच्छे लोग है जो कि, और ये सत्यापन चल रहा है राजस्व अधिकारी का, इसी में ये पता चल रहा है। और राजस्व अधिकारी का पावर भी बढ़ा दिया गया। पहले क्या था कि आपको जाति आय प्रमाण पत्र है जो कि अंचलाधिकारी ही बनाता, लेकिन अब जो है आपको राजस्व अधिकारी ही बनाएंगे। तो कहीं ना कहीं है जो कि और राजस्व अधिकारी छः साल की सेवा पूरी होने के बाद राजस्व अधिकारी को प्रोन्नत करके आपको अंचल अधिकारी बनाना है।
फिर है स्कूलों में तिरासी सौ छियासी शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की होगी नियुक्ति। तो प्रदेश के राजकीकृत प्रारंभिक स्कूलों में तिरासी सौ छियासी शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य निदेशकों की नियुक्ति होगी। इन्हें हर महीने आठ हज़ार रुपये नियत वेतन मिलेगा, जिसमें सालाना दो सौ रुपये बढ़ोतरी होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में ये बैठक हुई थी और ये जो है आपको अब क्लियर हो गया कि और तत्काल है जो कि प्रारंभिक स्कूल में एक एक शारीरिक शिक्षक और स्वीकृति दी गई है। ये जो इसकी भी है जो कि, और ये नियुक्ति प्रक्रिया जो है आपको अगले माह से जो कि शुरू हो जाएगी। अगर पंचायत चुनाव बाधा नहीं बना तब है जो कि अगले महीना जो कि शुरू हो सकती है। उसके बाद देखते हैं, ये 526 जेई नियुक्ति की मेरिट लिस्ट पर है जो कि कोर्ट ने रोक लगा दी है। तो झारखंड हाई कोर्ट ने ग्रामीण विकास विभाग में अनुबंध पर जूनियर इंजीनियरों की नियुक्ति मेरिट लिस्ट जारी करने पर रोक लगा दी है। यदि मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है तो वह अगले आदेश तक प्रभावी नहीं होगी। उत्तम कुमार एवं अन्य की याचिका में जो कि यह निर्देश दिया गया है। तो ये नियुक्ति पर है जो कि अब है जो कि ये रोक लगा दिए गए। और ये नियुक्ति क्या है, अनुबंध पर था। किस पर था ये? अनुबंध पर। और इसमें क्या था, जिलावार है जो कि विज्ञापन जारी किया गया था। शैक्षणिक योग्यता सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा था और साठ प्रतिशत अंक है जो कि एस सी एस टी के लिए पचास था, जनरल के लिए साठ था, अनिवार्य था। लेकिन विभाग ने जो औपबंधिक मेरिट लिस्ट जारी की, इसमें यह पाया कि सीधे बीटेक करने वाले अभ्यर्थी को भी चयन कर लिया गया, इसीलिए जो कि ये बवाल है जो कि यहाँ पर हुआ। और क्या, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार के अधीन राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय में प्राध्यापक के पद पर नियुक्ति का है जो कि दिया गया है और इसका परीक्षा फल का प्रकाशन है जो कि कर दिया गया इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के और कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के, इसको आप लोग देख सकते हैं। और ये जो रिजल्ट जारी किया है, बीपीएससी ने राज्य सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज में सहायक प्राध्यापक और प्राध्यापक पद की नियुक्ति के लिए रिजल्ट जारी कर दिया। इसमें खाली सीटों की अपेक्षा काफ़ी कम अभ्यर्थियों का चयन हुआ। इस तरह एक बार में फिर बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज में सीट को सीटें खाली रह जाएगी। इस नियुक्ति को पूरा करने की जिम्मेवारी है जो कि लोक बिहार लोक सेवा आयोग को दी गई है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार सरकार ने आरोग्य आयोग को सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों के अलग अलग विषयों की नियुक्ति की जिम्मेवारी सौंपी है। सहायक प्राध्यापक के इलेक्ट्रिकल विषय पंचानवे सीटें थी और सिर्फ छः का ही चयन हो सका। कई श्रेणी शिक्षक नहीं मिले हैं। सहायक प्राध्यापक इलेक्ट्रिकल चौरानवे प्रतिशत सीटें, इसी तरह कंप्यूटर में पंद्रह सीट के लिए महज है जो कि एक सहायक प्राध्यापक का चयन हुआ है। इलेक्ट्रिकल सत्रह में से सिर्फ आठ को चयन हुआ, तो कहीं ना कहीं जो कि फिर से जो कि सीट के खाली रहने की उम्मीद है।
फिर बेटियों का इंतज़ार खत्म, इसी साल होगा प्रवेश। तो सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को केंद्र सरकार के आदेश दिया कि महिलाओं को इसी साल है जो कि चौदह नवंबर को होने वाली राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी की प्रवेश परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दी जाए। मंगलवार को सरकारी ने जो कि अनुमति देने के लिए मई तक समय मांगा था, जिस कोर्ट ने ठुकरा दिया। अब बेटियों के इस साल है जो कि एनडीए के ज़रिए फौज में जाने का रास्ता खुल गया है। तो ये आप देख रहे हैं कि सीडीपीओ की परीक्षा है जो कि भी रद्द हो गई है। अब आते हैं बिहार, जो बिहार दरोगा की जो प्री एग्ज़ाम है तो ये आपको अब 26 दिसंबर को हो गया और इसके लिए क्योंकि काफ़ी है जो कि कम समय बचा है, दो से ढाई महीने है जो कि बचा हुआ है और इसमें जो कि आपको तैयारी करना है। और आप देख रहे हैं कि इसमें जो कि सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएशन है वो करेंट अफेयर्स की है। तो करेंट अफेयर्स जो है, क्योंकि क्वेश्चन हो सकता है कि आपको पहले ही बन गया हो, क्योंकि पहले भी डेटें जो कि निर्धारित हुई थी, निर्धारित नहीं की गई थी पहले प्री की तो कभी निर्धारित नहीं की गई थी, लेकिन हो सकता है कि आपको 2021 का है जो कि करेंट अफेयर्स है जो कि इसमें पढ़े। और जिस तरह से आपने देखा होगा जेपीएससी की परीक्षा हुई, इसमें जो कि जीएस पेपर को आसान बताया जा रहा है और झारखंड पेपर को कठिन, तो उसका कारण क्या है क्योंकि करेंट अफेयर्स है जो कि एक तो उसमें कम था, दो थे जो कि सिलेबस में दिया हुआ था कि पंद्रह देना है, और झारखंड को पेपर को कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो पढ़े ना पढ़े उससे कोई अंतर नहीं, पंद्रह से बीस प्रश्न ऐसे थे जो बहुत ही टफ थे, तो उसके कारण है जो कि लोगों को मार्क्स है जो कि पचपन से साठ बहुत अच्छे कैंडिडेट का जो है बहुत पचपन के आसपास आ रहा है, पचपन से साठ के, और कट ऑफ कितनी जाने की संभावना, तो कट ऑफ जो है आपको जेपीएससी प्री की जनरल की है जो कि उम्मीद है जो कि आपको दो सौ तीस से दो सौ चालीस जा सकती है। और हालांकि सीटों की संख्या काफ़ी कम है, अगले बार की तीन सौ छब्बीस थी, इस बार दो सौ बावन है, और रिजल्ट भी कम आई है, परीक्षार्थियों की संख्या भी इस बार बढ़ी है, तो अगले बार दो सौ छः थी, तो इस बार है जो कि दो सौ तीस से दो सौ चालीस के बीच जा सकती है। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।